हेलो स्टूडेंट्स, सो अपन पी ब्लॉक पढ़ रहे थे और पी ब्लॉक में अपन ने जनरल ट्रेंड्स देख लिए थे, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में, आयनाइजेशन, आयनाइजेशन एंथैल्पी में, इन सब में अपन ने जनरल ट्रेंड्स देख लिए थे। फिजिकल प्रॉपर्टी तक के अपन ने कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। तो आज से अपने को क्या स्टार्ट करना है, केमिकल प्रॉपर्टीज स्टार्ट करना है। अपन नाइट्रोजन फैमिली पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या, मतलब केमिकल प्रॉपर्टीज़ में सबसे पहले पढ़ेंगे ऑक्सीडेशन स्टेट और केमिकल रिएक्टिविटी में क्या ट्रेंड्स हैं वो सब पढ़ेंगे। ऑक्सीडेशन स्टेट वो होता है कि किसी भी एलिमेंट के पास कितना टेंडेंसी है बॉन्ड बनाने की, उसके पास कितनी टेंडेंसी है कि वो दूसरे एटम के साथ अटैच हो सकता है, ठीक है। तो अब इनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है minus three, plus three and plus five. Minus three मतलब तीन इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, प्लस थ्री मतलब तीन इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा और प्लस फाइव मतलब पाँच इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा, ठीक है, मतलब रिलीज़ कर देगा। माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे जैसे अपन डाउन द ग्रुप जाते हैं उसकी टेंडेंसी डिक्रीज होने लगती है, मतलब बी आई जो सबसे लास्ट वाला है उसकी minus three oxidation state exhibit नहीं करेगी, ठीक है। डाउन द ग्रुप क्या होती है, माइनस थ्री की स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है। क्यों होती है? क्योंकि उनका साइज़ इंक्रीज़ होता है और मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है, ठीक है, मतलब मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है, इसलिए इनकी टेंडेंसी माइनस थ्री होने की कम होती है, ठीक है। तो लास्ट मेंबर बिस्मथ का ये मैंने आपको बता दिया, माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं हो सकती। अब दो चीज़ होती हैं, आप ये याद ध्यान रखना, एक होता है लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट और एक होता है हायर ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो गया, प्लस फाइव, और लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा प्लस थ्री, ठीक है। Down the group stability of lower oxidation state, मतलब लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की जो स्टेबिलिटी है वो बढ़ती जाती है as compare to higher oxidation state. मतलब डाउन द ग्रुप आप जाओगे तो आपको लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के जो एटम्स या मॉलिक्यूल, मतलब वो रहेंगे एटम्स, वो ज़्यादा जो कंपाउंड्स बनेंगे, मॉलिक्यूल्स बनेंगे, वो ज़्यादा स्टेबल होंगे as compare to plus five oxidation state वालों के, ठीक है। इतना समझ में आया? अब ऐसा क्यों होता है कि प्लस, प्लस थ्री वाला जो है लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो डाउन द ग्रुप जाने पे स्टेबल क्यों हो रहा है? क्योंकि उसमें आ जाता है inert pair effect. Inert pair effect क्या होता है, जैसे इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ा होगा आपने, N S two N P five है, ए सॉरी एन पी थ्री है, ठीक है। तो प्लस फाइव है मतलब ये पूरे इलेक्ट्रॉन दोनों, दो एस के और तीन पी के चारों पांचों रिलीज कर चुके, ठीक है।
पर अब क्या होता है, इनर्ट पेयर इफेक्ट में ये हो जाता है, अपन आपने पता है यहाँ पे डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स आ जाएंगे, इनके पहले डाउन द ग्रुप आप जाते हैं तो डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स आ रहे हैं पहले, तो इनका पुअर शील्डिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। इनका पुअर शील्डिंग इफेक्ट होता है तो उसकी वजह से जो आउटर मोस्ट इलेक्ट शेल होता है वो न्यूक्लियस से ज़्यादा पास हो जाता है। और अच्छे से देखें, ये आउटर मोस्ट शेल है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है। यहाँ पे मान लो मेरे डी और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं, इनका इतना कम शील्डिंग होता है। और नॉर्मल अगर मैं बाहर वाले एटम का बात करूं, मतलब जैसे नाइट्रोजन की बात करूं, तो उसका ये इलेक्ट्रॉन, लास्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ है, तो न्यूक्लियस से देखो कम डिफरेंस किसमें, इसमें कम डिफरेंस है, तो ये न्यूक्लियस इसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन पे ज़्यादा फोर्स नहीं लगा पाता है, इसलिए ये अपने पांचों इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ देता है। पर यहाँ पे तो ये न्यूक्लियस के बहुत पास हो गया ना, मान लो ये बी आई है और ये क्या है नाइट्रोजन, ये न्यूक्लियस के बहुत पास हो गया, उसकी वजह से न्यूक्लियस उसको होल्ड करके रखता है, तो वो हार्डली तीन इलेक्ट्रॉन निकाल पाता है, उससे ज़्यादा दो मतलब एस वाले एन एस वाले जो होते हैं वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं बॉन्डिंग में, इसलिए लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, ज़्यादा स्टेबल होती है डाउन द ग्रुप, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा लोअर और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट का। अब ये थियोरेटिकल फॉर्म में भी दिया हुआ है, the stability of plus five oxidation state decreases down the group, ठीक है। तो बी आई का मतलब बी आई का बहुत रेयर केस में plus five oxidation state show करेगा, उसका रेयरली एक कंपाउंड मिलता है, वो कौन सा है, बी आई एफ फाइव, बस इसी में बी आई का प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। अब plus five oxidation state decrease हो रहा है तो आ, हो रहा है, और प्लस थ्री का क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। क्यों इंक्रीज हो रहा है, due to inert pair effect, ठीक है। अब नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन के पास पाँच चार, तीन ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकती हैं, प्लस वन, प्लस टू या प्लस फोर ऑक्सीडेशन भी रखता है। जब वो किसके साथ रिएक्ट करता है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है। जब ये ऑक्सो एसिड या ऑक्साइड्स बनाते हैं तो ये सारी स्टेट को वो रख सकते हैं, मतलब ये सारी ऑक्सीडेशन स्टेट उनकी हो सकती हैं। फॉस्फोरस भी प्लस वन से प्लस फोर तक के ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता, कर सकता है जब वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा ऑक्सो एसिड बनाने के लिए, ठीक है। तो सारे oxidation state plus five, plus one two plus four in case of nitrogen क्या होते हैं, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, डिसप्रपोर्शनेट होते हैं। अब आप लोगों ने डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन पढ़ा होगा, उसमें क्या होता है, जब एक एटम्स जब कम मतलब टूटता है, एक मॉलिक्यूल जब टूटता है तो वो नाइट्रोजन का हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में टूटेगा, एक कंपाउंड हायर ऑक्सीडेशन स्टेट का बनाएगा और एक कंपाउंड लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट का बनाएगा, ठीक है। तो दोनों टाइप के कंपाउंड बन जाएंगे, एक हायर ऑक्सीडेशन स्टेट का और एक लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट का, तो ये कहलाता है डिसप्रपोर्शनेट, ओके।
आ, फिर अगर अपन फॉस्फोरस में भी देखें तो उसके जितने भी इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट के बनते हैं, जो कि है plus five to plus three, वो सब डिस्प्रपोर्शनेट होते हैं और एल्कली और एसिडिक मीडियम में डिस्प्रपोर्शनेट होते हैं, ठीक है। Plus three oxidation state arsenic, antimony और बिस्मिथ का ज़्यादा स्टेबल होगा विथ रिस्पेक्ट टू डिस्प्रपोर्शनेशन। देखो मतलब जब डिस्प्रपोर्शनेशन होगा, एक हायर का बनेगा, एक लोअर का बनेगा, ठीक है। अपन ने देखा lower oxidation state down the group increase होती है, तो जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट का जो कंपाउंड बनेगा वो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाले से ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया होगा। Nitrogen is restricted to maximum covalency of plus four, ठीक है। क्यों? क्योंकि ओनली फोर, एक एस का और एक पी का इलेक्ट्रॉन इसमें बॉन्डिंग में हेल्प करते हैं, ठीक है। और हैवियर एलिमेंट के पास वैकेंट डी होता है, इसलिए वो क्या करते हैं, आगे और वैलेंस शेल उनका इंक्रीज हो सकता है और वो पी एफ सिक्स टाइप के मॉलिक्यूल्स, मतलब नाइट्रोजन ज़्यादा से ज़्यादा चार लोगों के साथ कंबाइंड हो सकता, चार बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। बट क्योंकि इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, बाकी इसके नीचे के पास जो हैं उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल आ सकता है, इसलिए वो और ज़्यादा बॉन्डिंग बना सकते हैं, ठीक है। I hope ये भी आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब अपन देखते हैं anomalous property of nitrogen. Anomalous मतलब ये अपन आप लोगों ने एस ब्लॉक में भी क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, एस ब्लॉक में भी, कि जो फर्स्ट एलिमेंट होता है किसी भी ग्रुप का वो बाकी बाकी एलिमेंट से डिफरेंट होता है, कुछ प्रॉपर्टीज़ में बाकी एलिमेंट से डिफरेंट होता है। तो अब यहाँ पे अपन नाइट्रोजन फर्स्ट है तो इसलिए अपन अब नाइट्रोजन के एनामलस प्रॉपर्टी देखेंगे कि वो बाकी ग्रुप से कैसे डिफरेंस है, ठीक है। तो रेस्ट ऑफ द मेंबर से डिफरेंट करेगा। नॉर्मल से अपने को पता है, इसका मेनली अपन रीज़न देते हैं small size, high electronegativity, high ionization enthalpy and non ability of d orbital. यहाँ पे एक एक्स्ट्रा, ये सब आपने एस ब्लॉक में भी दिया होगा, स्मॉल साइज, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और आयनाइजेशन एंथैल्पी का दिया होगा। यहाँ पे एक और क्या गया, डी ब्लॉक, डी ऑर्बिटल्स। तो यहाँ पे एन के पास नाइट्रोजन के आगे डी ब्लॉक के एलिमेंट नहीं होते, बट नीचे एस फॉस्फोरस नीचे आते हैं अपन तो क्या होता है वहाँ पे डी ऑर्बिटल आने लगते हैं, तो उसकी वजह से उनके साइज़ में वेरिएशन आता है। ये सब अपन देख चुके हैं, ठीक है। तो नाइट्रोजन के पास एक एबिलिटी होती है कि वो P pi P pi multiple bond बना सकता है, ठीक है। मतलब खुद के साथ जब वो बॉन्ड बनाएगा तो वो पी पाई पी पाई वाले बनाएगा, ठीक है।
With it with other element, जब उस अदर एलिमेंट के साथ स्मॉल साइज होगा और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगा, कार्बन एग्जाम्पल है जैसे कार्बन और ऑक्सीजन होगा, तो उनके साथ वो क्या करेगा, पी पाई पी पाई वाली बॉन्डिंग बनवाएगा, ना कि पी पाई डी पाई, क्योंकि डी ऑर्बिटल नहीं है इसके पास, ठीक है। तो स्मॉलर ऑर्बिटल, स्मॉलर साइज वाले जो एलिमेंट्स रहेंगे उनके साथ कौन सी बनवाएगा, पी पाई पी पाई वाली बनवाएगा, ठीक है। जैसे जैसे हैवी एलिमेंट्स हैवी होते जाएँगे तो वो क्या P pi P pi bond नहीं बना पाएगा, ठीक है। और उनका डिफ्यूजन कैन इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं होगा, इसकी वजह से वो क्या P pi D P pi P pi type bonding नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो पी पाई पी पाई कब बनेगी, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सामने वाले एटम की ज़्यादा हो और उसका क्या हो, साइज़ छोटा हो, ठीक है। और तो नाइट्रोजन क्या होता है, डायटोमिक मॉलिक्यूल में रहता है, किसके, ट्रिपल बॉन्ड के साथ, मतलब नाइट्रो डायटोमिक मतलब दो एटम एक साथ, नाइट्रोजन के दो एटम एक साथ, उनके बीच में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। Okay, its bond enthalpy is very high. Nitrogen की बॉन्ड एंथैल्पी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि तीन बॉन्ड बना रहा है, मतलब डाई एटम के फॉर्म में है, तीन बॉन्ड बना के रखा है, और फॉस्फोरस मान लो एक ही बॉन्ड से ज़्यादा बना के रखा है। तो आपने पढ़ा है कि एक बॉन्ड तोड़ना ज़्यादा ईजी होगा एज़ कंपेयर टू तीन बॉन्ड तोड़ने के, तो इसलिए इसकी बॉन्ड एंथैल्पी क्या होती है, ज़्यादा होती है। जैसे फॉस्फोरस, आर्सेनिक और एंटीमनी ये सब क्या बना रहे हैं, सिंगल बॉन्ड बना रहे हैं, इसलिए ये लोग की बॉन्ड, बॉन्ड एंथैल्पी कम होती है। और बिस्मथ क्या होता है, मेटेलिक बॉन्ड बनाता है, ठीक है। नाइट्रोजन का जो सिंगल बॉन्ड बनता है वो वीक होता है फॉस्फोरस के। फॉस्फोरस मतलब जब सिंगल बॉन्ड में एग्जिबिट करेगा और नाइट्रोजन अगर सिंगल बॉन्ड में एग्जिबिट कर रहा है तो नाइट्रोजन का जो बॉन्ड है वो वीक रहेगा, ठीक है। अगर आपसे सिंगल बॉन्ड में पूछ लिया कि नाइट्रोजन सिंगल बॉन्ड में बना रहा है और फॉस्फोरस भी सिंगल बॉन्ड है, तो किसका बॉन्ड एंथैल्पी कम रहेगा, तो यहाँ पे बॉन्ड एंथैल्पी नाइट्रोजन का कम रहेगा, ठीक है। अगर ट्रिपल बॉन्ड है नाइट्रोजन का और फॉस्फोरस का सिंगल बॉन्ड है और आपसे पूछ लिया अब किसका बॉन्ड एंथैल्पी कम रहेगा, तो फॉस्फोरस का बॉन्ड एंथैल्पी कम रहेगा, ठीक है। हाई इंटर एटॉमिक रिपल्शन होता है। देखो नाइट्रोजन छोटा है तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को बहुत रिपल करेंगे, तो इसकी वजह से उसका जब वो सिंगल बॉन्ड बनाता है तो इंटर एटॉमिक रिपल्शन बहुत ज़्यादा होता है नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स की वजह से, ठीक है। इसलिए उनका बॉन्ड लेंथ भी कम होता है। तो कैटिनेशन की प्रॉपर्टी क्या होती है, इसकी टेंडेंसी वीक होती है। कैटिनेशन मतलब होता है सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी वीक होती है, ठीक है, नाइट्रोजन। और और कुछ फैक्टर्स जो मतलब और अदर फैक्टर्स देखें जो नाइट्रोजन की केमिस्ट्री को अफेक्ट करते हैं, वो क्या है? एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल, ठीक है, डी ऑर्बिटल नहीं होता इसकी वजह से। बाकी सारे जो इनकी कोवेलेंसी भी कितनी रह जाती है, फोर रह जाती है, और nitrogen P pi D pi bond नहीं बना सकता हैवियर एलिमेंट्स के साथ, ठीक है। जैसे कि ये एग्जाम्पल दिए, देख लेना आप, यहाँ पे आर क्या है, एल्कली ग्रुप है। फॉस्फोरस और आर्सेनिक क्या बना सकते हैं, D pi D pi bond बना सकते हैं। ट्रांजिशन मेटल्स मतलब डी ब्लॉक के मेटल्स, ट्रांजिशन मेटल्स उनको बोलते हैं। तो ये सारे कंपाउंड्स बना सकते हैं, लीगेंड्स की तरह ये लोग एक्ट कर सकते हैं। तो ये अपन ने केमिकल प्रॉपर्टी देख ली और एनामलस बिहेवियर ऑफ क्या देख लिया, नाइट्रोजन। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन रिएक्टिविटी पढ़ेंगे नाइट्रोजन की या नाइट्रोजन फैमिली की अलग-अलग रिएजेंट की तरफ, ठीक है। Thank you.